देखो हाँ यहाँ पे बाल की तरफ ध्यान मत देना बिकॉज अभी वर्क इन प्रोग्रेस चल रहा है। दोस्तों वेलकम है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। हम लोग बात कर रहे हैं आज क्वालकॉम के स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट चिपसेट के बारे में। 2021 के ज़्यादातर फ्लैगशिप स्मार्टफोन में आपको स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट ही मिलने वाला है और स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट कुछ रिमार्केबल इंप्रूवमेंट के साथ में लॉन्च हुआ है। लाइक आपको 25 परसेंट सी परफॉर्मेंस में इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा और 35 परसेंट जी परफॉर्मेंस में इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। और दो दिन पहले क्वालकॉम ने अपने इस नए चिपसेट के बेंचमार्क स्कोर रिवील किए हैं, जो कि टेस्ट किया गया था क्वालकॉम के ही एक रेफरेंस डिवाइस पे। और सेफ टू से मैं यहाँ इतना तो ज़रूर बोल सकता हूँ दोस्तों, 2021 के स्मार्टफोन नेक्स्ट लेवल के होने वाले हैं सीरियसली। चलिए दोस्तों स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के बेंचमार्क स्कोर पे नज़र डालते हैं। यहाँ पे पता है दोस्तों बेंचमार्क ऐप्स तो अलग अलग तरीके के होते हैं, like AnTuTu, G F X bench, Geekbench. ये तीनों ऐप्स के स्कोर क्वालकॉम ने शेयर किए हैं। लेकिन उससे पहले हम लोग जो रेफरेंस डिवाइस क्वालकॉम ने यूज़ किया है ना स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के बेंचमार्क को जानने के लिए, उसके कॉन्फ़िगरेशन को हम लोग जान लेते हैं। तो सबसे पहले एसओसी तो ऑब्वियसली स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट यूज किया गया इसमें। बारह G B of L P D D R five RAM storage है, पाँच सौ बारह G B of internal storage है, सिक्स पॉइंट सिक्स फाइव इंचेस वाली फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है जो कि one twenty hertz refresh rate के साथ में आ रही है और आखिरी में three thousand seven hundred eighty milliampere hour battery है। एंड now Snapdragon triple eight के बेंचमार्क स्कोर्स। तो दोस्तों एन टू टू वर्जन 8.3.4 पे स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट ने स्कोर किया है seven lakh forty thousand eight hundred forty seven. Geekbench single core पे इसने स्कोर किया है 1139 और मल्टी कोर पे इसने स्कोर किया है 3810। और अगर मैं जी एफ एक्स बेंच की बात करूं तो यहाँ पे वल्कन फॉर्मेट पे इसने 170 स्कोर किया है और मैनहट्टन 3.0 फॉर्मेट पे 87 स्कोर किया है। जो स्कोर्स अभी आपने देखा है वो आपको देखने में काफ़ी कम लग रहे होंगे, लेकिन एक्चुअल में जब इसे हम लोग कंपेयर करने वाले a14 bionic के साथ में, तब जाके आपको स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का सिग्निफिकेंस नजर आने वाला है। देखो ओवरऑल एन टू टू की बात करें तो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के रेफरेंस डिवाइस ने स्कोर किया seven lakh forty thousand eight hundred forty seven. ROG phone three के साथ में स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव प्लस ने स्कोर किया था six lakh nineteen thousand one hundred zero nine. उसके बाद में वन प्लस एट टी के साथ में स्नैपड्रैगन 865 ने किया था स्कोर five lakh seventy nine thousand six hundred sixty five और a14 bionic के साथ में आईफोन 12 प्रो मैक्स ने स्कोर किया था six lakh sixty thousand zero eighty six. C P U AnTuTu की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट ने स्कोर किया था one nine seven four five four, जबकि स्नैपड्रैगन 865 प्लस ने स्कोर किया था one seven nine seven six two. Snapdragon 865 ने स्कोर किया था one seven eight four one six और a14 bionic ने स्कोर किया था one seven eight zero six zero. G P U AnTuTu की बात करूं स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट ने स्कोर किया था three one nine four three nine, जबकि स्नैपड्रैगन 865 प्लस ने स्कोर किया two three six eight zero five. Snapdragon 865 ने स्कोर किया है two one six nine five seven and a14 bionic ने स्कोर किया है two six nine six eight three.
गीकबेंच स्कोर की बात करूँ दोस्तों, स्नैपड्रैगन 888 ने सिंगल कोर में स्कोर किया 1139, जबकि मल्टी कोर पे इसने स्कोर किया है 3810। snapdragon 865 प्लस ने सिंगल कोर पे स्कोर किया है 983, जबकि मल्टी कोर पे इसने स्कोर किया है 3136। snapdragon 865 ने सिंगल कोर पे स्कोर किया है 873, जबकि मल्टी कोर पे इसने स्कोर किया है 3157। a14 bionic ने सिंगल कोर पे स्कोर किया है 1591, जबकि मल्टी कोर पे इसने स्कोर किया है 4138। GFX bench Manhattan 1080p off screen की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे स्नैपड्रैगन 888 ने स्कोर किया 170, snapdragon 865 प्लस ने स्कोर किया 133, snapdragon 865 ने स्कोर किया 128 और a14 bionic ने स्कोर किया 207। और अगर हम लोग GFX bench Aztec Vulkan version की बात करें तो वहाँ पे snapdragon 888 ने 87 स्कोर किया है, snapdragon 865 प्लस ने 58 स्कोर किया है, snapdragon 865 प्लस ने 57 स्कोर किया है और a14 bionic तो वल्कन API को सपोर्ट ही नहीं करता। देखो, इससे एक बात तो समझ में आती कि snapdragon 888, snapdragon 865 plus and snapdragon 865 से आगे है, लेकिन सिलिकॉन रेस में a14 bionic चिपसेट अभी भी आगे रहेगा snapdragon 888 से। गीकबेंच पे a14 bionic ने बढ़त बना के रखी और GFX बेंच पे भी apple a14 bionic का डोमिनेंस प्रूव हो रहा है 5 nm arena के अंदर। A14 bionic, Snapdragon 888 ये दोनों चिपसेट 5 nm process पे बने हैं, लेकिन फर्क बस इतना है, TSMC process पे a14 bionic बना है और सैमसंग प्रोसेस पे snapdragon 888 बना है। ओवरऑल AnTuTu अगर आप देखोगे तो वहाँ पे आपको 10% बेटर मिलेगा snapdragon 888 a14 bionic से, लेकिन जैसे ही हम लोग गीकबेंच स्कोर पे आते हैं तो वहाँ पे आपको a14 bionic चिपसेट बेहतर मिल जाएगा। GFX बेंच के भी a14 bionic चिपसेट के मेटल API snapdragon 888 के ओपन GL फॉर्मेट को अच्छी खासी टक्कर दे रहे हैं। और एक बात बताऊँ आपको, a14 bionic chipset Snapdragon 888 से 17% फास्टर रेंडर करता है किसी भी ग्राफिक को, और ये डिफरेंस बहुत बड़ा है और कहने लायक है। अब यदि snapdragon 888 को इसके प्रीवियस जनरेशन से हम लोग कंपेयर करते हैं तो वहाँ पे दोस्तों snapdragon 865 से ये 22% फास्ट है, snapdragon 865 प्लस से ये 16% ज़्यादा फास्ट है। तो ओवरऑल जो AnTuTu स्कोर है इसका, उसमें CPU and GPU scores में अच्छा खासा इंप्रूवमेंट किया गया है और ये वैसा ही है दोस्तों जैसे कि कंपनी ने लॉन्च के वक्त हमसे प्रॉमिस किया था। अब सवाल ये उठता है कि snapdragon 888 क्यों one of the fastest SoC होने वाला है 2021 में मोबाइल डिवाइसेस के लिए। वो होने वाला है इसके आर्किटेक्चर की वजह से। Snapdragon 888 5 nm manufacturing process पे बना हुआ है, जिसकी वजह से ये chipset finally integrated 5G modem के साथ में आ रहा है। ऑब्वियसली पावर ड्रॉ यहाँ पे आपको काफ़ी कम देखने को मिलेगा। फर्दरमोर snapdragon 888 में आपको ARM Cortex IPs के कस्टम कोर्स देखने को मिलने वाले हैं, आप तो स्ट्रक्चर जानते हो, लेकिन एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पे क्वाड कोर क्रायो 680 सीपीयू में एक कोर मिलेगा, पहला वाला जो कि है कोर्टेक्स X1 super core, जहाँ पे आपको 2.84 गीगाहर्ट्ज़ की स्पीड मिल जाती है। बाकी आपको तीन ARM Cortex A78 performance core मिलते हैं मिड परफॉर्मेंस के लिए 2.42 गीगाहर्ट्ज़ की स्पीड देते हैं। और आखिरी में आपको चार ARM Cortex A55 cores मिलते हैं, जिसकी स्पीड आपको मिल जाती है 1.8 गीगाहर्ट्ज़ की। तो इन सब की वजह से सीपीयू परफॉर्मेंस में इस चिपसेट को 25% परफॉर्मेंस बूस्ट मिला हुआ है। snapdragon 888 के साथ में आपको एड्रेनो 660 जीपीयू दिया गया है, जो कि 35% फास्टर रेंडरिंग स्पीड के साथ में आ रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको 20% कम पावर ड्रॉ देखने को मिलता है इसके प्रीवियस जनरेशन के कंपेयर में। और इस जीपीयू को बनाया गया है high frame low latency gaming and 144 FPS gaming के लिए। In all Snapdragon 888 Snapdragon flagship lineup chipset का सबसे बड़ा अपग्रेड है। और अभी 14 स्मार्टफोन आपको देखने को मिलेंगे 2021 के फर्स्ट क्वार्टर में, जिसमें Xiaomi, Realme, Oppo, Vivo, Motorola, OnePlus जैसे ब्रांड शामिल है जो कि इस चिपसेट को अपने डिवाइसेस में यूज करेंगे। वैसे क्वालकॉम की रेफरेंस डिवाइस से इतना तो आइडिया मिल गया है कि जो अपकमिंग स्मार्टफोन आने वाले snapdragon 888 के साथ में वो किस तरीके के होने वाले। हम तो इतना ही एक्सपेक्ट करेंगे कि हर एक लॉन्च के साथ में हमको बेटर परफॉर्मेंस प्रोवाइड करे कंपनी। आप बताइए क्या एक्सपेक्ट करते हो आप snapdragon 888 के साथ में, आपको क्या लगता है? वीडियो अगर थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी ना तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएगा, क्योंकि इस तरीके की डेली टेक वीडियोस आपको इस चैनल पे डेली बेसिस पे मिलने वाली है। हालांकि कल मैंने लाइव किया था, मतलब लाइव करने वाला था, मैंने शेड्यूल भी करके रख दिया था 7:30 बजे का, बट हुआ ऐसा कि इतना नर्वस फील हुआ उस वक्त मुझे, मैं बोला यार अभी जाने दो, अभी क्वेश्चन आंसर सीरीज ही करेंगे। इसलिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, आपका जो भी क्वेश्चन है आप बस पूछ लेना, हैशटैग टेक एक्सप्लेनर करके आप अपना क्वेश्चन आगे लिख देना। बाकी मैं कोशिश करूंगा अगले संडे को आपके क्वेश्चन को पिक करने के लिए। तो फिलहाल मिलेंगे अपने अगले टेक वीडियो में, तब तक के लिए बाय।